इसापू सन तेरा सो पंद्रा एक गौरवशाली दिहास का साक्षी विक्रांत का सामराज्य भारत के सबसे शक्तिशाली राजा महराजा विजय नारायन मरुत्पती जितना महान इनका सामराज्य था उतना ही विशाल उनका हरदै भी था एक और जहां प्रसार नीती से अपनी सीमाओं को विस्तृत किया वहीं दूसरी और अपने नागरिकों की खुशाली का पूरा ख्याल रखा इस सामराज्य की सीमाएं उत्तर से दक्षिन पूर्व से पश्चिम दूर दूर तक पहली थी और इसका शेय जाता है महराज के जहेते राज के मुख्य सेनापती राजनायक को वाज की नजर जीते की खुर्ती रणनीती के माहिर वीरों में वीर पराक्रमी राजनायक अकेले ही दस हजार की सेना को पराजित करने की शंता रखते थे राजनायक की दो कमजोरिया थी पहली औरत और दूसरी राजा बनने का सपना जिसके लिए वो कुछ भी कर सकते थे राजकुमारी रतना देवी को पाने के लिए पहले उसके प्रेमी और उसके बाद उसके भाई का वद किया उसके पश्चाट सत्ता पाने की लालच में बहराज को भी मार डाला और जब राजकुमारी रतना देवी ने उसके प्यार को ठुकरा दिया तो उसे भी मौत के खाट उतार दिया मरते समय राजकुमारी ने उसे ऐसा शाप दिया जिसकी वज़े से राजनायक की आत्मा हमेशा के लिए कैद होकर आज तक खोर उत्पीडन का अनुभव कर रही है। उस शाप से मुक्ति का रास्ता कुछ प्राजीन ताड़ बत्रियों में अंकित था। झाल चर। झाल इसकी मृध्यू हो चुकी है दैव कुमारी में कई आलोकिक शक्तियां मौजूद है मृध्य शरीर में फिर से प्राण फूँक सकती है वो नवकाली का पूर्णिमा का राज बताने वाली तारपत्रियां गायब है हाथ हटा लो ये क्रूर आंधियां इस पवित्र अगनी को कभी छू नहीं सकती वातावरण में ऐसा बदलाव आने वाले बुरे काल का संकित दे रहा है आज से आने वाली तीसरी पूर्णिमा नवकाली का पूर्णिमा है साथ सो वर्ष बीच चुके हैं लेकिन भव्यता का प्रतिक रह चुका विकरांत का सामराज आज भी वीरान है साथ सो वर्ष बाद भी अपने लोगों के बहाय रक्त को मैं आज भी महसूस कर सकती हूं अपने सामराज का नाश करने वाले का अस्तित्व मिटा दूंगी मैं साथ सो वर्ष आठ हजार चार सो पूर्णिमा है इस बंधन से मुक्त होने के लिए तडप रहा हूं अब मुझे सिर्फाने वाली नवकाली का पूर्णिमा की प्रतीक्षा है इस श्राप से मुझे मुक्ती दिलवाएगा काश्मोरा कहीं उस दुष्ट राजनायक की आत्मा को श्राप से मुक्ती न मिल जाएए सूच के मेरा मन काप उठता है क्यारा बार जन लेकर तपस्या की है उस दुष्ट का वद करने वाला बान बन चुकी हूं मैं बान को चलाने के लिए कुशल धनुर्धर चाहिए देवी काश्मोरा कहा है तू काश्मोरा यह है श्री घंशाम दास का घर कुछ दिनों से यहां अजीब औ गरीब घटनाएं घट रही थी किसी रुहानी ताकत ने इस परिवार का सुखचैन छीन लिया था इन्होंने कई तांत्रिकों और पीर बाबाओं की मदद भी पर इस मुश्किल से निजात नहीं मिल पाई आखिरकार किसी की राय पर घंशाम जी ने इस देश के ब्लैक मैजिक और तंत्र विद्या के सबसे बड़े चानकार काश्मोरा को बुलाया इस दुनिया में अगर कोई इनकी मदद कर सकता था एक शक्तिशाली शैतानी रूह को काबू में कर सकता था तो वो था काश्मोरा केले के पवित्रपत्य को ले आओ का तंत्रपत्र में अगर को अगर कर तंत्रपत्र था को अंत्रपत्र उनकार्पत्र वोडिया स्वाम इडि वह दो यहांतै कुछ लख रो टुछ लख रो लख रो लख रो लख फियुद हम अपग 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 फॉख करको सकता पाप, पाप, पाप! पाप, पाप! कर दो कर दो कि अर काना dipping एस हांट अंयुट एक में 45 बालो कि अ कर दो कर दो के वीआ का वीआ काथ कर दो कि अूप में झाल नहीं है झाल तर भाई नह दो भाई चाल очкиण करें भाई चाल नद चाल चाल भुभ हम तो जाल तो है प्रकाताट में प्रकाताट ुपा तो जाल तो खोज दो जड़ निकलो वाण निकलो रजब जाओ पापा। आपकी पतनी के किसी रिष्टेदार ने आप पर वुडू मैजिक किया है। उस पुतले के जरीए आपके पीशे एक पापी आत्मा लगा दिये। मैंने पुतला जरा दिया है। अब आपको वो हानी नहीं पहुचा सकता है। उसे समुद्र में डुबोना है। थोड़ी जान बाखी है। उसे मैं समाल देगा। स्वामी जी अब तो किसे कट नहीं है। खुछ जादू करके बुलाओगे तब भी तुमारे करीब में आएगी। चलो। जासूस बनके अपनी मंगेतर का पीछा कर रहा हूं। तु मेरी बॉंड गिरी में दखल मते। चलो। बाइब। बाब रे, यह रास्ता तो शम्शान गाट की तरफ जाता है। मुझे तो लगता है कि इस ने अपने बॉइफ्रेंड को वहाँ पर बुलाया। यह तो बैंक में जॉब करती है ना। लगता है कोई लोन लेने वाला मर गया है। परफेक्ट। हाई सर। है क्या है। आपके हाफ ब्राइंडी। कॉटर्स की दो बॉटल लाई। लगता है ब्लैक में दारू बेचना इसका फुल टाइम जॉब है। पानी है। हाँ है ना मिनरल बॉटर। है यह क्या रहे। पानी से क्या नहाने का है। वो बॉटल चाहिए जो कच्च से खुलती है और फिर फिससे आवाज आती है। सोडा बोलते है उसको। मैं.. जल्दी से सोड़े का पैसा दे। चीन जी.. जा गंगूत लिकिया से उधार सोडा लेकिया। काम बोल। मैंने बताया था ना सर। मुझे भूट देखना है... कभी भूट नहीं देखा क्या.. नहीं, सर। समझो.. सामया तो आत्मा और घ्याइब्त धोड जो अगर अच्रव ऐसे पूटा तो अत्मां किसी थे आ तो भूथ चुडयल देखोती तो डरोगी तो नहीं रहूं की बन्दो जाती है और देखो चुटे लागाई तो तुम पर मैं केस करूंगा है अलो भाइसाब मेरी बात तो सुनिये जाने लगी है अब तो खुश हो ना तुम्हें पता है लड़के के बाप में तुम्हें तांत्रिक कहा और वो सगाई तो ना चाहते हैं मुझे एक भूत नहीं के बाप होने का लेबल लगा दिया जब तक अपनी थीसिस पूरी नहीं कर लेती मैं शादी नहीं करने वाली बिना पर्मिशन रिष्टा करेंगे तो यहीं होगा ना पहले भूत देखूंगी उसके बाद दूले को भूत का पता नहीं लेकिन लड़का पैरलिसिस अटैक के बाद भूत जैसा दिखेगा और अ थैंक्स पापा थैंक्स भगवान मेरा वह मतलब नहीं था तुम पहले शादी तो कर लो उसके बाद तुम चाहो तो तुम और तुम्हारा पती दोनों मिलके साथ में भूत ढूंड़ना और एक और तरीका भी है एक भूत बच्चे को जन देकर उस पर रिसर्च करना इस बह महिने का वक्क दे रहा हूं अपनी स्टूपेड रिसर्च पूरी कर लो नहीं तो तुम्हें मार के भूत बना दूँगा फिर खुद की शकल आइने में देख लेना इस स्लो स्पीड से ना तेरी थीसिस पूरी होगी और ना ही शादी हो पाएगी मेरी बात मान काश्मोरा नाम के तांत्रिक से मिल वो आत्माओं के स्पेशलिस्ट हैं भूत भगाने से लेकर चुडैलों और पिशाचों को अपने वश में करने का कॉंट्रेक्ट लेते हैं फ कि अधिए आपका स्वागत है यह काश्मोरा कैसा नाम है इसका मतलब समझाएंगे काश्मोरा आत्मा का एक लोकल नाम है जो बहुत पावरफुल हैं वो किसी भी आत्मा को अपने वश में कर सकते हैं जन्ब से गौड गिफ्ट मुझे हासल था इसलिए पिता ने काश्मोरा नाम रखा ओके तो देखते हैं भूत प्रेट में जो विश्वास करते हैं वो लोग यहां बैठे हैं और जो इसे फ्रॉड समझते हैं वो लोग स्टूडियो में इस तरफ बैठे हैं तो आएए पहले इन से शुरुवात करते हैं आप में से यदि आत्मा को किसी ने भी देखा हो या उसके साथ इंटराइक किया हो तो बताइए सर कुछ दिनों से हमारे टेरस पर हर शानिवार सुबा साड़े साथ बजे एक कववा आकर बेसुरा रोता है सर कुछ दिनों तक तो मैंने ध्यान नहीं दिया फिर याद आया कि उसी जगहे पर मेरे दादा पेपर पढ़ा करते थे इसलिए हर शानिवार मैंने इस बात को अब्जव करना शुरू किया सर एक न्यूस पेपर और एक पानी का गिलास मैं साड़े साथ बजे वहां पर रखने लगा वो कववा पानी पीकर चला जाता था तब हमें एहसास हुआ कि हमारे दादा स्वर्ग नहीं गए बल्कि उनक कि आत्मा उस काले कववे में आ गई है अपना ड्रामा बंद कर टाइम पे तो पुलिस भी नहीं आ थी कववे को टाइम का कैसा बता अपना नाम बताएंगे शेकर कववा टाइम देखना नहीं जानता था लेकिन तादा जी जानते था सर आम तोर पर देखा है कि आप जैसे धार्मिक और अध्यात्मिक लोग काले या भगवे रंग के कपड़े पहनते हैं लेकिन आप तो यूनिफॉर्म सिर्फ पुलिस या आर्मी के लिए होती है ऐसे फ्रॉड या चोर किसी भी ड्रस में लूट सकते हैं सर ये काश्मोरा अ कुतर्क से सत्य नहीं जुटलाया जा सकता हमारे सौर मंदल में नौग रहे हैं जिसकी खोच साइंटिस्ट ने कुछ सौसाल पहले की लेकिन इस खोच से पहले क्या उनका अस्तित्व नहीं था साइन्स के डिफाइंड किये एक्वेटर या ऑक्सिजन दिखाया जा सकते हैं यू आंसमी हमें ब्लेम करने से कुछ नहीं होगा फ्रॉड से संधे पैदा होता है पर जैनुन को परखना एक बड़ी कला है हेलो फ्रॉड नहीं हो ये साबित कर सकते हो चलिए आत्मां को बिल्कुल ना मानने वाले दो लोगों को यहां बलाना चाहूंगा आचल डरते हैं कैसे मुझे दो टेबल की ज़रूरत पड़ेगी प्रोग्राम देखने वाले बच्चे और बुजर्ग प्लीज अपने टीवी स्विच आफ कर ले इस ड्रामे के लिए त अब आत्मा में विश्वास करने वाले चार वॉलेंटियर्स प्लीज यहां आई तुम बेठो कहां जा रहें जाने दो मुझे भी देखने हैं नहीं तुम मत जाओ देखा वो चार और हम दो बहुत नाइनसाफी है दो लोग इनके हाथ पकड़ लिजिए और दो लोग इनके पैर क्या भाई मुसाज देने वालो कि हैं है यहलो हमें चादर से क्यों दोग दिया तुम्हारी भलाई के लिए यह क्या पकवास है चादर नहीं चाहिए तुम लोग चीटिंग करोगा रहाओ इसको जल्दे जल् प्रूफ नहीं करना है सर भूत होते हैं सर मैं तो इसकी वज़े से हां गया था तो तुझे वज़े वगया रहा है अरे रुक काम आग रहा है रुक जा सारे कैमेराज इसकी बर्डी के सेंटर अपर फोकस करो ठीक से फोकस करो घट से यह सेट पूल यह क्या कर दिया अर्य मेरे तो टुख्णे करती है और जाह है मुझे में विश्वास नहीं करते हैं आके चेक कर ले और विश्वास करने वाले आप जो बोलोगे मैं कर दो मैंने काटा है मैं ही जोड़ोंगा आपको लगरा होगा ये वाकई में एक साधू भाबा है तपस्वी है या भूद भगाने वाला देश का तांतरिक नंबर है जी नहीं ये देश का फ्राड नंबर वन है यंत्र तंत्र मंत्र से इनका कोषो तक कोई लेना देना नहीं अपने टीम के साथ मिलकर पहले घर में बुरी शक्तिया होने का एसास करवाते हैं कहीं साउंड या लाइट्स का इफेक्स देके डराते हैं कहीं घर में कोई पुतले चुपा देते हैं और फिर ये महाशय एक्सपर्ट तांत्रिक बनके उस पुतले को ही ढूण निकालते हैं भूत को भगाने का दावा करते हैं हाथ की सफाई दिखाने वाले सड़क जादुगर और इसमें सिर्फ एक ही अंतर और वो अंतर है प्रेजंटेशन और मार्केटिंग स्किल्स का जो इस खोटे सिक्के को भी चार सो बीसी के बाजार में चलाए रखता है और लोगों में भूत और प्रेत का डर बनाए रखता है तो यही है वो धोंगी बाबाओं का बाब प्राओ नम्बर वन काश्मुरा अगर आपका ही तो इन्हें उठा दूँ इन्हें पता नहीं था कि आप यहां आने वाले हैं एक मासूम बच्ची की तरह सो रहा है स्वामी जी ने कहा है सोते हुए को जगाने से महापाप होता है स्वामी जी आपके बताया महुरत पर पहुंच गया था पर यहां पर कुट्ता जरा नींद में था शुब समय निकल गया इस समय कहा है कुट्ते के बेड्रूम में हूँ बेड्रूम दक्षन दिशा में है तो उत्तम होगा अच्छा दक्षन दिशा में कोई बेड्रूम है क्या स्वामी जी दक्षन दिशा के कमरे में लिया है ओ राजेश मून नक्चत्र में पैदा हुआ है आच्छा के तू कुंडली के तीसरे घर में बैठा है आपका राहू छटे घर में विराजमान है इस समझ लीजिए कि इस समय लोहे का इस्तिमाल करना बहुत अशोब होगा लो तूम हिलाने वाला वफादार कुटा था तू मालिक को भी काट खाया विश्वास तोड़ने से बड़ा कोई बाप नहीं होता कानूम में इसकी सजा लिखी नहीं गई है जानता है क्यों ताकि उसका दंड हम अपने अनुसार तै कर सके क्योंकि उसका आनंदी कुछ अलग है जले चले जले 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 लाई यह क्या दादी कुटों से साफदान के बजाए भूतों से साफदान क्यों लिखाया जिस घर में जो चीज होगी उसी से तो साफदान रहने को कहा जाएगा ना कुछ भी बखवास सुना रही हो यह बखवास नहीं है बिटा इतिहास है मेरे पती अगर गुस्से से देख भी लेते तो बड़े बड़े भूद दुम दबा के भाग जाते उन्हें देकर शेर का भूद भी चुहे का भूद बन जाता है एक पार ऐसा हुआ दो कुत्ते मर गए उनकी आत्माओंने मेरे पती को काट लिया उनकुत्तों की आत्माओं को ऐसा धुया ऐसा नहीं चुड़ा कि भौक ना भूल गए आज तक घर की प्री में पहरेदारी कर रहें आगे जा उनकी पूँच पर पाव मत रख देना हाँ किसकी पूच पर दादी उन्हें डिस्टरब नहीं करोगी तो वो भी तुम्हें डिस्टरब नहीं करेंगे दाडी बिना डरे प्यार से आगे बढ़ो मैं हूँ लाँ देफी सिट डाउन आइसेट डाउन डाफी डाफी डालिंग रिलाक्स देशी आत्मा से बात करने के लिए 5,000 और अंग्रेजी आत्मा के लिए 10,000 मैं बैंक से आई हूँ, काश्मुरा सर से मिलना है ओ, तो ये बात है डाफी, इनसे हाथ मिलाओ कम आन, कम आन क्या बात हूँ, आज तो डरती है क्या मा, अभी तक आपने खून नहीं पिलाया देखो तो कितने भूके हैं फूजा में बिजी थी, इसलिए लेट हो गया थोड़ी तेर भूक बर्दाश्ट नहीं कर सकते बिगार के रखा हुआ है पिला दीजिए, ममी इनहें खुन पिला देंगी आप अंदर चलिए ये फ्रेश खुन देखकर लाट अप काने लगती है इस जगह की खासियत क्या है भक्त अंडे और दूद चड़ाते हैं अंडो को नागदेव के बील में डालिये वो भी बीना फोड़े उन्डी पर भीड मत लगाओ आगे बढ़ते रहो जितना दूद दान दोगे खुस्बुदार चाय की तरह जीवन में समरिध्धी की मेहग बढ़ेगी भक्तों जैसे ही अंडा फोड़ोगे जीवन की फूटी किस्मत सबर जाएगी और उसकी जायकेदार बुर्जी बन जाएगी मेरा कोई धरम नहीं है हूँ मैं सर्व शक्ति संपन्न हूँ मैं सर्व व्यापी स्वयम पौर में स्वर हूँ जीन के एडवांस पेमेंट आ गए हो वो जरा धीरज रखे आत्मा के ओन लाइन आते ही आपका भविस्सी पूछा जाएगा सिर्फ हुंडी के आगे हाथ जोडने से जीवन नहीं सुदरेगा सुन रहे है मेडाम तुमारे लिए वो सिर्फ गुंडी है मेरे लिए वो एक भूखे इंसान का मूँ है इदर उदर क्या देख रही हो मेडाम इसमें डाली हरे कोडी किसी गरीब की जीवन में खुसिया ले आएगी जो आनाथ बच्चों की इसकूल की फीज ही डाल दो अए दस आनाथ बच्चों की बोलना चाहिये था अः ओरि भरी रहो यू काम एक्स्जूस में जल्दी का काम सैतान का होता है बेटी दुख्यारी डोलर लेके आई है मैं बैंक से आई हूँ बेंक से हाई हो, you come first, you go back to your country, कुछ पैसा वैसा लाई हो, उसके लिए नहीं, काश्मुरा सर ने बैंक अकाउंट खोला है, अकाउंट में पैसे डाल दिये, अभी तक तो नहीं, पासबुक, A.T.M. कार्ट, चेक बुक सब कुछ लेकर आई हूं, उसका में क्या करूँगा, कै मतलब रिसर्च के लिए, मैं भूतों और आत्मा उपर रिसर्च कर रही हूं, उनसे face to face मिलना चाहती हूं, अब तक जितने भी तांत्रिक मिले, एक नंबर के पाखंडी निकले, आप जैसे स्वामी बनके, बहुत भगानी का बिजनिस करते हैं, उन्ही तो चपलों से मारना सुरी सर, मुझे खलत मत समझना, मुझे जितने भी तांत्रिक मिले, सब चोर निकले, मैं अपनी थेसस को ड्रॉप करने का भी सोचा लेकिन, उसके बाद मैं काश्मोरा सर का शो देखा, और मैंने सोचा है कि मैं उन्हें जॉइन करूंगी, आज जट्पर कों के लिए पिज के लिए तुम कुछ कह रही थी, मैं उन्हें बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करूंगी, मेरे उने का अइसास नहीं होने दूगी, एक कोने में बैठ कर बिना आवास किये, अपने कैमरा से सब कुछ शूट करूगी, कैमरा से सूट करोगी, सिरफ इतना ही, टीवी चेनल में उ और इलेक्ट्रिक आर्तियों ने पर्वेस किया है, भगवान वहां से लोकसभा के एमपी की तरह वोक आउट कर गये हो, मैं ऐसा नहीं होने दूगा, मुझे मेरा भगवान बहुत प्यारा है, यू मैं गो, कैमरा नहीं लाओंगी, सूर, लेकिन अगर आपने अलाओ किया, तो मैं अनाथो के लिए बीस लाक रुपे दान दे दूगी, क्या है कि अनाथों का नाम सुनकर मेरा दील पीघुलने लगता है, एक लाक एडवांस दे दू, सॉरी सर, काशमुरा सर को जॉइन करने के बाद, गई बैस पानी मैं, इकोन है, चला जा, आजा, क्या मंगता है, आपने हमारे बैंक में अकाउंट खोला था, उसकी ATM, पास्बुक, चेक, सब कुछ लेकर आई हूं, अब निकल, यह तुमारी चेली अउसिस्टेंट बनना चाहती है, हाँ सर, प्लीज, प्लीज, सर, मैं प्रोफेसर दिखता हूं, फूटले, कॉल दुबार आना, कुछ बो प्ली के संसनी खेज मर्डर का केस अब CBI को सौब दिया गया है, जिससे मिनिस्टर बहुत परिशान है, वो राजेश का केस CBI की पास चला गया है, उसे का फरक पड़ता है, जब तक हमारा हाथ तुमारे सर पर है, कोई तुम्हें हाथ नहीं लगा सकता, इस CBI, FBI, सब राज काल ग्रहन है, छोटी मोटी चिंता आएंगी, अरे तुम्हारे जैसे देश के सिवव को पर ये छोटे मोटे इल्जाम, तो लगते ही रहेंगे हमेशा भाई, तुम बस कर्म करो, और भाल की चिंता हम पर छोड़तो, सौामी जी दर असल दिल बहुत बेकरार है, दिल को ज़ स्वामी जी, खुश रहो, काश मोरा ने साइंस में टॉपर होकर भी, जोते शास्त्र और तंत्र में घहन खोच करके, बहुत सी आत्माओं से बात की हो, पर वो ठस से मस नहीं हो, अकाउंट इटेस दे दीजे, और लाइन ट्रांसफर कर दूँगी, तुम पर गरी मों का आस मुः माव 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 परनु़ की उनः नहीं हो, अ कर टो कि इचान टे ही हो, अ कि में अ कर दो कि एक डेक करती आपके पापा ने मुझे यहां चार बजे आने के लिए कहा था लेकिन समझ में नहीं आया शाम की आ सुभा के तो सेफटी के लिए मैं सुभा के चार बजे आ गई तेरे पास का डबल भेजा है यह थारे को बैंक दिखे जो सुभा सुभा डूट्टी बजाने मुझे सालरी नहीं चाहिए इन फैक मैं आपको अपने होने का हैसास भी नहीं होने दूंगी जैसे आत्मा ही नहीं दिखाए देती मैं भी नहीं दिखाए दूंगी किसने बोला कि मैं आत्मा को नहीं देख सकता कूल सर इसलिए तो मैं आपको जॉइन करना चाहती हूं मेरी थीसिस पूरी करने में एक आप ही है जो मदद कर सकते हैं प्लीज सर थीसिस का टाइटल क्या है? आत्माई डराती क्यों है कल आजा थैंक यू वेरी मच सर ए जो क्या करने वाली है? आत्माई और उनसे जुड़े फ्रॉड बिजनिस का शटर डाउन कैसी रही? इसकी पूरी फैमिली के डियने में फ्रॉडनेस है हर फेल की तरह इसमें भी फ्रॉड्स है उसके लिए हर तांत्रिक पर शक तो नहीं किया जा सकता न वो गलत होगा कुछ तो बात होगी उसमें जो उसके इतने सारे फॉलोवर्स है यह एक तरह का मास हिपनोटिजम है मेंटल कंडिशनी धिमाग में बस वहम डालना होता है याद है एक जादूकर ने कुछ मिनिट्स के लिए ताज महल को गायब कर दिया था पर वास्तव में वो वही था यानि आत्मा का कॉंसेप्ट एक छलावा है? अंदविश्वास है क्या? ये बात सच है या नहीं ये बहस का विश्य बिलकुल नहीं है विश्य ये है कि जो लोग कहते हैं कि वो भूतों से बात कर सकते हैं और उन्हें भगाना जानते हैं उन्हें एक्सपोस करना ही मेरी थीसिस है मुझे प्रूफ करना है ये एक फ्रॉड बिजनिस है मतलब काश्मूरा फ्रॉड है यही पता लगाना है ना अरे इसमें पता क्या लगाना वो तो कन्फर्म चार सो बीस है मुझे बस एविदेंस ढूना है बाई कभी रू भगाते थे अब मच्छर भगा रहे हैं गोसा करने स क्या होगा यही सच है जिन नाच से निजाल पाने के लिए लंबी कतारे लगती थी अब कब्रिस्तान सा सन्नाटा है बुरे जिन जैसा है ये काश्मूरा अरे बकरीद में तो हमसे मुफत की बिर्यानी उडाता था ये और अब हमारे ही खाने के बांदे हो गये हैं उसका कु क्या लोगा है नाग देवता के बिल के नीचे अंडों का स्थाक माहिन की बाद में खवर लेता है लगता है यहां पे सब के सब बे गए गए रहता हैं जी औरे केम चो भाई मजा मा अपने बेटे को बुलाओ जी बेटे को कास्मूरा वह इस वकत ध्यान लगा रहा है पाप स्रल खाने में ध्यान लगा ना मियां जोगा माइने नहीं रखती दील में स्रद्धा होनी चाहिए बस बेवकूफ मत बताओ मियां अंडे और दूद कहां को जाते इस बात का हमको पूरा इल्म है वो अंडे नाग राज के पास जाते हैं दूद योग राज को सप्लाय होता मियां फिर वो चाय और ओमनेट की दुकान पे तुमारी फोटो क्यों किसे टोपिया पिनाते जी वो सब तुमारी इस तो है ना है अरे गलत दुकान दारों ने आउट ओफ लाव गूड लग के लिए लोगाए बस भी करो मियां लाफिंग बुद्धा की तरह हसना बंद करो क्यों मार रहें मियां और माफ करना हो जान बुचके नहीं किया जब से तुम लोगा आयो है मेरे कारोबार पे नजर लग गई जी मोटा भाई नजर उतारने का उपाय है एक बरगत के पेड़ पर कील गार दो धन्दा फलने फूलने लगेगा बरगत के व्रिक्ष की तरह क् मियां हाकीम को इलाज सिखा रहें चाजा जान बेजे में क्या चल रहा है उगल डालो बेटा आज तक का इस शेहर में सब लोगा बिना भेद भाव के अमन से रहते थे और मजब का कोई मसला नहीं था मियां माध डारेक पॉइंट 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 क्या कर रहें मुझे मियां देखो आज के बाद मुसल्मान भाई मेरे पास और वो क्रिश्चन लोग उसके जाड़ भूगा करने माइकल के पास जब से तुम लोगा आयो कोई भी मजब या धरम हो भूत या जिन उतारने सिर्फ तुम लोगों के पास आते हैं काश्मोरा मियां हम भी तुमारी त काश्मोरा मियां तुमने तो अपनी घर्यत को दिवारा पे टांग दिया और वहां देखो नाग देवता को दूद में चायम लट पिला रहीं अरे चाचा क्यों गुसा हो रहे हो किसी दिन मैं आपको भी टीवी पे बुलाता हूं को मियां देखो यही बातों तो समझा रहा है यह सीखने के लिए दुबारा जर्म लेना होंगा है सुनो यह जादू है है वहां वार रोड़ा पे आईसा जादू सडक चाप जादू गर जोला में लेके घुमते मियां और भोली भाली आवाम है इसे सवफी सदी सत समझ बैटती क्या लेकिन यह गलत है मुझे भी मत बोलना मेरे को क्या मोश निकले अधर से अपने बैनों को भीज़ देना उसकी लाइफ भी सेट कर दूँगा अल्ला अफिस है है मिया तू हमको बरबाद करेंगा है तू हमको सड़कों भी लाने की सोच रा मैं तेरा असली चरा सामने लाऊंगा सुले कल पुलिस को लेकर आता मैं तुम्हारा धंदा चोपट करवा के तुम्हें जेल भिज़वाता मर्दा की अलादे तो घर पिछ रेना भाक्ति जन्द पधार चुकिये अभी से कलेक्शन सरू कर लूँगा तो रहां तक दो तीन लाख रुपे जमा कर लूँगा कास्मोरा वह भाई जन्द पूलिस को ले आया पूरी बोट साथ में आई है जल्डी सब चुपा दो और नाक के बिल को किसी और के बिल में छूपा दो कास्मोरा कौन है वह मेरा इस घर से कोई लेना देना नहीं हो मैं साडिया बेचता हूँ यह देखो मैंने सेमफल पहना है दो पे पाच फ्री है तुमारी बीविया कितनी है पिताजी आपने मेरा शॉल देखा और यह बड़ी सरारती बच्ची है कोलनी के हर आदमी को अधर्या है कि वुट बड़ा और वालिया में संत्रमंट्र के नाम पे लोगों को उल्लू बनाता है तुम अपने आपको बहुत बड़ा तांत्रिक जब जब देखो तो फ्रॉड गरी करता रहता है एक्टिजल आपको साब अंदर बूला रहे है साहिब साहिब क्या रहे जो मैंने सुना वो सही है क्या सुना है आपने तीवी में प्रोग्राम करते हैं बहुत हीट है तेरा टी आरपी बोज्जबर्दस्त है उनका शो है उनकी टी आरपी है मेरा कुछ नहीं है इक है हाथ के सफ़ाई करता है ना संबल जा गलत शिकाहित किये किसीने आपको मेरी यहाथ की सफ़ाई नहीं है यह भगवान की देन है जहां आपकी वेवस फ्रीक्वेंसी वाइबरेशन्स आत्मा उसे मैच कर जाते हैं और फिर आप उनसे बात कर पाते हैं आत्मा इस समय मैं पुल नहीं पर उनसे लोग ही समझ सकते हैं पर आत्मा उसे बात करने का डिपलोमा किसी उनिवेसिटी में इसलिए सोचा की एक डिपलोमा प्रोग्राम शुरू कर देना चाहिए मेरी पूरी फैमिली सेवा में लगी है सर अँँँँँँद सभी आप ए हिरो हुँँँँँद मे अशा का विशेष नाय स्टेशन के पास से गाड़ी चुरी हो गया है उसको ढूंड के देना प्लीज आपके गाड़ी थी डिपार्मेंट की गाड़ी है इसलिए तो फटी पड़ी है मेरी इधर के जितने गाड़ी चुरे उनको लाकर तोड़ा उनका काम नहीं है समझ लास क्या सर पुलिस नेटवर्ग जी पीएस ट्रैकिंग इस सब के होते वे अपनी गाड़ी ट्रेस ने कर पाए यकीन नहीं होता है आईसी बात नहीं है रे क्रैश वेलर प्लेन भी का मिलता है यह तो गाड़ी है दो दिन के बाद सी एम के साथ मेरा मीटिंग है इज्जत निकल जाएगी पब्लिक के सामने कुछ करना बाबा यह कम पुली स्टेशन में नहीं हो पाएगा तो जागा बता माई सब इंतजाम करूंगा इसमें आप क्या करेंगे काली देवी के मंदिर पर ध्यान लगा के डरेक्ली मैं आत्मा उसे चाटिंग करूंगा आप बिल्कुल चिं सिर्फ अंडे लाओ या काजू चकली वगेरे दारू पीनी है जो चकना लाओगे स्वामी से ऐसी बाते करते हैं सौरे बाबा आत्मा से मैं बात करूंगा दूद और अंडे नाक के बिल में चड़ा देंगा स्वामी यह बात हम दोनों के पीच में रखना बात मुझ तक ही बिल में जाने के बाद दूद बाहर नहीं चलगता कैश अब सर अंडे की भुर्जी नहीं बनानी है इसे प्यार से गिराए नागराज स्वामी डिनर में खुद खा लेंगे ठीक अब आपके अंडे मिल गई एक सीमा ने खा जहां दो भाशाओं का संगम होता है अरे पाप रे पाकिस्तान बॉर्डर मतलब गाड़ी टेरिरिरिस्ट के पास उस जगे का नाम ता से शुरू होता है अर्दा परखन बोले तो थाइलेंड चुप तास से सुरू आनी दा पर खतम होने वाली कोई जगर नहीं है स्वावी कहीं है क्या कानाडा तो काडा बला ना ताडा ताडा जुमरी तलया से पांच सो किलो मीटर दूर फ्लाय ओवर के नीचे केसरिया रंग के लुभावने रंग में रंगे एंटियार के पुतले के नीचे खड़ी है है जल्दी मालूम कर हो सब कुछ रेडी है तू फोन लगा गुद मॉनिंग सर साहिब मैं इंस्पेक्टर राज शीन्दे बोलता है काड़ी बॉर्डर क्रॉस किया मा कुछ लोचा तो नहीं होएगा ना बॉर्डर मनुष्यों के लिए होता है आत्माना टोल भरती है और ना रोड टेक्स साहिब एक गारी मिली उदर आप उड़ रहा है इसे कैसे बता चला इंसान तो क्या शैतान भी उसे नहीं चूपाएगा आ बोलियो साहिब उसे हात लगाया तो हावा में उड़ गया वो जो भी हो उससे कहो कि गारी से दूर रहे साब जंदी आओ जंदी आओ काड़ी से दूर रहा हो साहब ऑ जूराओ जूराह फो जूराहा छीं गारियो ज्सेुटत विधनावती खेशान ट्रेम सवाह काड़ी से दूराओ हाल नायक भाय नायक भाhr 벌ी रमष्वाहा बाहा फासन फूरिएशस 7 ग्ल्शाह हो उस सoby श्वाहा थारोऊ सभी आड्यक ग काडी चल रही है साहब बस लूबब छो जो जो फेफाल Crown कट्टी ड्राइविंग फॉल्सरेशन आ रही है साहब जय हो बबाबा जय हो कश्मॉरा बाबा की जय हो स्वामी मैंने आत्मा वाली बात पर यकिन नहीं किया उस आत्मा ने गाड़ी जीदर से खोया था उदरी पहुचाया देखो देखो मेरे वेक्षिंग की एलर रोंग्टे भी खड़े हो रहे है बाबा अभी तो भगवान में विश्वास हो गया आप जीदर खड़े होएंगे मंदीर उदर ही बना देऊंगा बाबा आशिर्वादो बाबा अरे आप की ने दार है बड़े बाबा आप यह ने दो आप जेसे बड़े ओफिसर संतों के पेर पे गिरे यह हम जेसे सवन्यासियों को स आप इनकी इतनी बुराई कर रहे थे देखिये उधर खुद एसीपी सर उनके चर्णों में गिरे हैं स्वामी ओ गाड़ी चोर का नाम बताऊना मैं उसको दंड दूँगा आत्मा उन्हें दंड देंगी डोंट टास्क दिस कुईस्चन अगेंड अपने सीनियर को फॉलो करना मेरे ड्यूटी है काश्मोरा जी की जाए सीधे बिजनेस करने में जितनी अकल की जरुवत होती है उससे कहीं ज्यादा दिमाग लडाना पड़ता है दो नंबर के धंडे मौलवी साब की धंकी के बाद काश्मोरा ने आने वाले खत्रे को भाबते हुए एक सीनियर पुलिस आफिसर की गाड़ी रात को ही उडा ली और अपनी टीम की मलत से वैसे ही दूसरी गाड़ी बना ली मैडम दोनों काश रेडी हैं डुपलिकेट को ताड़ा भेज देंगे और ओरिजिनल को पुलिस टेशन के पास छुपा के रखी और दूसरी कार ताड़ा क्रॉसिंग पर डुपलिकेट कार में करंट के जटके वाले गैजेट स्पिट किये और एक ड्राइवर को छुपा के कार में बिठा दिया पुलिस के सामने कार अपने आप स्टार्ट होकर आखों से ओजल हो गई जबकि ओरिजिनल गाड़ी पहने से पुलिस टेशन पर खड़ी कर दी गई थी इस तरह काश्मोरा ने आफिसर के सामने खुद को महान तांत्रिक साबित कर दिया आत्मा से चैटिंग करके काश्मोरा ने ना सिर्फ कार का लोकेशन बताया बलकि ओफिसर को यकीन भी दिला दिया कि एक आत्मा ने कार को ड्राइव करके उसे पुलिस टेशन तक पहुंचाया इस चमतकार को आफिसर ने नमश्कार किया बिस्नस्मान राजिश और उनकी फामली के हत्यारी का अभी तक पता नहीं चल पाया है शक के घेरे में आय मिनिस्टर ने प्रेस से दूरी बनाई हुई है पुलिस अब तक इन्वेस्टिगेशन कर रही है आपने आज का अकबार पड़ा आपने कहां सी बी आई और एफ बी आई दोनों समाल लेंगे प्रेस के सामने चुप रहने के लिए कहां रिपोर्टर मसाला मार के द्यूस चाप रहे हमरा गड़ी तो ठीक था इस अब कुंड़ी में तो नहीं था आप बूझे जिस रसी से राजेश को फांसी लगाई थी उपीले लेंगी थी ना मैं क्या राजेश की पेंटिंग बना रहा था जो आपसे रंपुछता बेटी धीरज रखो इस सबसे बचने का उपाय है हमारी बात मानो और एक ठो हवन करवा लो ओ हवन के बाद तुम खुब माल कमाओगे और ले ह क्या हुआ काश्मोरा स्वामी तीवी वाले है ना हमारे काश्मोरा स्वामी हाँ हो ही साइब काश्मोरा को अच्छी तरह जानता हूं एक दम रॉकिंग है एक बार आजमाएंगे ना ग्यारंटी देता हूं कभी छोड़ेंगे नहीं उसको आप त्धी मैंधियो योना प्रचो दयात आपकी दर्शन हो गए है मैं धन्य हो गया सच मैं लगता है मैं काइनाहत का जर्रा जर्रा आपसे मिलवाने की साजिश में लगा था स्वामी आपके साथ एक सेल्फी ले सकता हूं क्या फेस्बुक पर डालूँगा हाँ ले लो माई क्या बोलु गुरुजी मेरे कंदे पर हाथ रखेंगे थोड़ा स्माइल कीजी ना थोड़ा कोने में आऊ ना स्वामी क्या है स्वामी इसको काई को दिमांट दे रहें आप इतना आप शेल्फी में बीजी है और मंत्री जी आपका वेट कर रहे है शमा कीजीगा इन्हें देख करके मेरे होश खो गए आप बताईए कुछ खास नहीं है कुछ दिनों से घर के अंदर घर के बाहर माइंड में बहुत डिस्टर्बंस है एक को सॉल्व करों तो दूसरी प्रॉबलम पैदा हो जाती है यकीन नहीं होता स्वामी जी के रहते संकट समीप कैसे आ सकता है मुझे माफ करें मैं स्वामी जी की जगे नहीं ले सकता मामूली पुझारी हूँ यह तो स्वयम भगवान है इनका आशिरवात लेकर के आप मेरे पास आ सकते हैं आशिरवात है चलता हूँ अनुमति दे हैं कोई है यहां बहुत शक्तिशाली है आज बहानी नक्षत्र है करतिका कब आएगा बदवार को उस्तुष्ट को बाहर निकालो दो दिन के बाद उसे बाहर निकाल पाऊँगो दू दिन के बाद आत्मा को भगाएगा उसके लिए पहले उसे एक नकली भूत पैदा करना होगा तू रातों तक उल्लू की तरह आँक खोले रखना है फिर देखते हैं उसा सुरा हमरी जगह कही से लेता है हमारे अनुभवी जोतिश महराज जानते थे कि काश्मोरा जैसे फ्राड तांतरी कौन-कौन से पैतरे आजमा सकता था या तो काश्मोरा 3D special effect से भूत क्रेट करने की कोशिश करता या फिर चुक्के से black magic वाला पुतला घर या garden के किसी कोले में छुपा के रखता अपने दोनों असिस्टेंट्स को जेंस पॉंड और करमचन बना के घर की जासुसी करवाने लगे मगर अफसोस दिन रात उल्लू की तरह जाक के भी जोतिश महराज काश्मोरा के खिलाब सबूत नहीं चुटा पाए वो इस बात से एकदम बेखबर थे कि काश्मोरा घर के अंदर नहीं बलकि घर के बाहर कुछ करने वाला था वो स्वयम जोतिश महराज को अपने चक्कर में फशाके उसे घंचकर बनाने की फिराख में था अब तो जोतिश महाराज को भी लगने लगा कि शायद काश्मोरा सच में भूत भगाने की विद्या जानता है भगा पाएगा यह भूत को भूत नहीं का, हमको तो लागत नहीं है, आजा भूत जे यह, I am coming, I am coming कि अटुक्ष सभी देशा घंग रहा है घुटका वाइफ और लूखे विए का निया है अटमा जैसे हुदी कशी अजए कैंपर पैपर लू कि बऌ सब्सक्राइब या चुपाए वो स्लेवन सेट हाव यू वह थीन्यूस हम यू वर वह गोग शूल वाट्शूल यह भूतनी का किसे बात कर रहा है सामी जी कौनों अंग्रेज आत्मलागत है हो यू मीन ट्रिशूल हम वो जो एक चक्र में काइद है ये तो अनर्थ है डीटेल पूछो अच्छा गाड़ी गाड़ी आपकी मरसडीज की बात कर रहा है हाँ गाड़ी एक बड़ी गाड़ी उतनी वाले ने गाड़ी में कुछ जोल किया है हम उल्लो के बच्छों का पता कहीं निल चला अब आई काम हो गया सफेद मरसडीज है गाड़ी का नंबर है तीन बार पांच सारी बेंस के नंबर ट्रिपल फाइव है रजिस्ट्रेशन के लिए कोई और नंबर नहीं मिला क्या है वो स्वामी के बजाए इस स्वामी को फजा दिया प्रिर से बोलो पूरी डिटेर्स नहीं सुन पाया कानमन तक लीव थी टीन ट्वेंटी यानी तिरुवलर यह नहीं होगा टीन एलेवन यानी तंबरम चैंसल जरूर यह होगा गदे गई के अकडबकड करना पड़ेगा मुझे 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 अवे गेस करने का ताइम तो दो ढूंड रहा है सासुर फूर हो गया काश्मुरा सोच ले यह फिर नया धंदा ढूंड ले okay no problem I will manage मैंने तेरी गलती माफ की जितना यादे उतना बता दें confident है hey footage क्यों खा रहा है बता मेरे कान खुले हुए बोला आप अब मैं सुन रहा हूँ क्या कर रहा है बोला बोल सुन रहा हूँ मैं बोल सुन रहा हूँ okay checker जल्दी अगर घलत निकला ना तो फिर देख ले ना अगर ये कार नहीं निकली ना तो काश मोरा तेरा धंदा बंद हो जाएगा अगर नहीं मिला ना तो समझ जाना समझ गया सर गाड़ी में कुछ मिला है अगर अगर शाथ पर जाकर इसे जलाना और चापाटी जाकर विसरजन करना लेगे जा लेगे जा ये स्वामी के कार में कैसे बिना जड़ के पेड नहीं बचता स्वामी इस घर की जड़ है इसलिए इनकी कार को चुना तो ये स्वामी जी को पता क्यों नहीं चला उम्र के साथ बाल का रंगी नहीं उड़ता, सर के अंदर की हार्ट डिस्क भी क्रैश हो जाती है, जो रिपैर नहीं होती स्वामी जी, वो तो आपसे फास निकला, रिटार्यमेंट ले लीजिए हलो, सर वकील बात कर रहा हूँ, मुबारक हो, राजेश मडर केस आप जीत गए है काशमूरा स्वामी हजार भूतों को मोख्ष दिलवा रहे हैं, गिनीज बुक का रिकार्ड बनेगा सर, किसी सेफ जगर चल कर यूटूब पर लाइब देखे का? इस वक्त हम नहीं जाएंगे, पहले भूच जाएगा, उसके बाद हम जाएगे पबलिसरी पाने का यह अच्छा मोखा है, सब जगा यह निउज होनी चाहिए कि काशमूरा को हमने प्रमोट किया है ऐसा ही निउज होगा गिनीज बुक में काशमूरा की फोटो चपेगी, उसमें मेरी फोटो भी होनी चाहिए चपवाई देंगे अरे देखो ठीक से टेंट लगाओ, एक हजार आत्माई आने वाली है, उन्हें धूप नहीं लगनी चाहिए सबाल के मैं गुंटूर जिलपति राव हूँ अच्छी बात आड़ा के समीप मेरा एक बंगला है वो मंदिर के पास वाली दुगान वहां तेरा आत्माई रहती है तेरा मेरा क्यों? तेरा, यानि नमबर वाला तेरा दर्जन अंडों से एक ज्यादा वाला तेरा काश्मुरा स्वामी, आप वहां आजाते वो क्या है स्वामी जी कि समय की बहुत किल्लत है गिनेस वर्ल्ड रेकॉर्ड बनाने के लिए मुझे हजार आत्माओं को उपर पहुचाना है हजार आत्माई है? कुछ फ्रेंच, जर्मन और रसियन आत्माई भी है और सच कहूं तो शेडूल इतना टाइट है कि आना मुश्किल है अपनी बहन को बेज़ दूँगा, मैं वोन आत्माओं को समाल लेगी ऐसा न कहिए स्वामी जी इसके लिए मैं हर तांत्रिक आजमा चुका हूँ सब के सब फ्रॉड है कोई एक भी आत्मा नहीं निकाल पाया अगर आपके चरण पढ़ जाते तो पैसों की कोई कमी नहीं है जितने चाहेंगे बेजाएंगे आप इतना जीद कर रहे हो तो ये तो इसका बंगला भी हडप लेंगे अपना आडर्स मेल कर दीजेगा, मैं पहुँझ जाँगा मैं एडवांस ले लेता हूँ मुझे भी उस बंगले में जाना है असंभव बोलिये निता जी क्या आईए, रोज एक नहीं मुसीबत खड़ी कर देते हो मुश्किल से तुम्हें राजेश मंडग के से बाहर निकाला और तुम्हें एक नए ड्रामा शुरू कर दिया ऑपोजिशन लीडर सुरेश कुमार और तुम्हारे बीच क्या चल राजकल क्यों, कुछ भी तो नहीं चल रहा है तो वो तुम्हारे घर इंकम टेस्ट की रेड क्यों करा रहा है क्या रेड घर के अंदर कुछ रखा तो नहीं हमारे घुटालों के सुबूत कहीं लौर छुपा के रखे हैं ना सारे सुबूत ठीकाने लगा दो क्या सपोर्टिंग पार्टीज के जो एक्वरिमेंट्स थे वो सारे डॉक्रिमेंट्स सेफ हैं ना हाँ वो सब सेफ है कि सवामी जी के आश्रम में रख देखा अब काश्मुरा हमारा स्वामी है यह सब कुछ उसका आश्रम पहुचा दो सवामी जी बाहर मिनिस्टर साब के आदनी आये हैं आश्रवाच चाहिए जी बेच दो आओ क्या वात है हम्रे साहब एक लैंड की डीलिंग के लिए जा रहे हैं एगरिकल्चर लैंड है क्या उसके लिए उन्हें कोई पार्ट पूजा करवानी है हम लैंड की डीलिंग के पेपर आश्रम में रखने के लिए लाया हूं एक बार बड़े साहब भूमी पूजन कर लें उसके बाद हमी बैक्स ले जाएंगे उन डोकुमेंट्स के बेक को पीछे कोप्चे में ले जाओं मैं भी पूचता हूं जा बच्चा अंदर लियाओ अंदर आजो यहां रखवा दो इनकी पूजा करने के बाद मैं इन सब बैक्स को लोकर में रखवा दूगा जी कहो तो उसकी डूप्टिकेट्चा भी तुम्हें दे दूँ ओकी कोई ज़रत नहीं बैक्स अंभाल के रखियेगा तो ठीक है चलते हैं स्वान गजब हो गया काश्मोरा ढूंगी निकला उस पर भरोस्ता मत करना है कि बाप रे जलपती ने तो कहा कि बंगला है यह तो किसी महल से कम नहीं है कि एक केस के लिए CCTV फूटेज चेक कर रहा था बीस तारीक को घर में एक ब्लाक मैजिक का गुड़ा मिला उसको 17 को किसी न उस घर में रखा था रखने वाले उसके चेले ही थे पूरा प्राड़ है कुछ देर पहले ही सब कुछ दिया है डायमंड्स था गोल्ड था क्याश था गोटालों के सारे रिकॉर्ट्स थे सब मिला के 500 करोड होंगे आयला सब कुछ दे दिया है कल तक तो उसे भगवान बता रहा था और एक ये दिन बाद तो उसे फ्रॉड बता रहा है शाना समझता है क्या काश्मुरा को बैग मत देना वापस आ जाओ अरे हम तो बैग रखती हैं का हुआ कोई भी बहाना बना के वापस लेकिया सारे बैग और नहीं तो किया साहाव यह ताला लगा है इतनी चल्दी भाग या क्या देखकर तो यहीं लग रहा है कि अ कि कि यह भाईया भाईया टैंक फूल कर दो भगवान तेरा बला करें अपना फोन दो जरा यह के सवामी ची कर लिजेए फर बैलेंस कमें डिजेल भरना अहां भरता हूं यह कास्मो रभ बापा बोल रहा हूं यह जो मिनिस्टर अपने पास आया थाने यह कोई सिंपल नहीं है बहुत बड़ा जोल है पुजा के लिए वह लेंड के पेपर्स बैग में भर के लाया थाने बड़े सुन्दर थे मुझसे रहा नहीं गया तो मैंने उनको खोल के देखा जैसी खोल के देखा मालूम उसमें क्या मिला क्या मिला हीरे जवारात रोकडा कैस कुल मिला के 400 करोड के ऊपर होगा यह उन सब के अलावा बेग में बेकार रदी भी थी ज़ए घर में 400 करोड करे यह घर में कैसे प्लेन की ताद काल टिकेट निकल वाके सब लोग बैंकोक जाएंगे और मसाज कराएंगे बोर हो चुके थे इस देश के लोग हम पर आसानी से विश्वास कर लेते फोरिंश को चिट करना चेलिंजिंग रहेगा पपो एक बात बोलू आज बुझा बहुत फगर हो रहा ते देता है मुझे इस फ्रॉट पेमली पर पहले से शक था है अलो उस परिवार का एक भी आदमें जिन्दा नहीं रहना चाहिए समझ गया काश्मुरा रुक जाओ काम अदूरा है छोड़के मत जाओ तम कौना यहां पर तो कोई नहीं रहता है किसने कहा मैं रहता हूँ ना सब्सक्राइब काम निकला है इसलिए जाना पड़ेगा अंगल चोड़ अंगल क्या कर रहा है अंगल मेरा बैक यह अंगल चोड़ कि अंगल क्या कर रहा है अंगल चोड़ मुझे अंगल चोड़ का लेके जाड़ा चोड़ एंगल हलो दर्वाजा खोलो अरे उस बुढ़ेगी को मदद करो दर्वाजे को खोलने में हलो अंगल जी दर्वाजा नहीं खोला दो तुम पर भूच छोड़ दूँगा शाप देदूगा इतने बड़े दर्वाजे को बाहर से लोग कर दिया शुपड़ मेरी टेकनीक मुझ पर है एंडिमार है लोग चुमबक बच्पन से करता रहा हूं यह कोई नए ट्रीक आजमा हो अगरे साथ ओके, तो कोई मेंद बोट से खेल रहा है, लेकिन ठीक से नहीं कर रहा है, उसे तो मैं एक ही दिन में जॉब से निकाल दिया था, मेंद बोट पर तो कोई फास्ट आदमी चाहिए, इसे कहते हैं स्पीड, यहां तो सजुना ऐसा लग रहा है कोई बच्चा उना फॉन अफ कर इस तरह कोई खाग दरेगा, सुना बिटा, अपने काम में डीटेलिंग और टाइमिंग सब से इंपॉर्टर है, लेट, लेट पासिंग दे रहा है, इस फील्ड का होके पासिंग नहीं जानता, पावर कट होने पर, अगर लेफ्ट की तरफ मोड़ो तो, इतनी जल्दी सीख अभी गया, तू इतना बुरा भी नहीं है, ये बंदा तेरा धन्दा टेक ओवर कर लेगा, रदा, शेफ्ट के बाद आगे मुझे मिलना, हाँ, बड़े भाई, मुझे ये डेमो देने की क्या सरूरत है, मैं को क्लाइन थोड़ी हूँ, अरे सेम धन्दा है अपना, मैं कैसे अरे टरूँगा, लगता है तुमने तांतरिक समराश्री काश मोरा का नाम नहीं सुना है, अभी पता चल जाएगा, यहां के मिनिस्टर और एसीप को जानते हो, लाउट स्पीकर अन है, सुनो, सिगनल जैमर भी फिट किया हुआ है, बहुत बड़ी है, ये बात हुई न, ब मेरे एंट्री मारते ही है, जूमर गिर जाना चाहिए था, सॉलिट साउंड एफेक्ट देता है, एक सेकंड के अंदर नीचे यहां मुह के पास आना चाहिए था, हार्ट बीट रुक जानी चाहिए, देख भाई, लाइन सही पकड़ी है तुने, लेकिन आजमा घलत आदमी पर आए तु, फिर से कल्ती कर रहा है, जूमर नीचे आता हो नहीं लग रहा है, लग रहा है जैसे मैं हल्लो से ऊपर आ रहा हूँ ममे, यह को स्पेशले पेगटी होता है, ममे, यह सराजर चीटिंग है, मुझे हुचा इसे ड़ लगता है, रसी बिरही बादी है, बिना सपोर्ट के किर जाऊँगा, अट्टी इंपसली चूँ जाएगी, अभे सुनना है, जितने प्यार से उटा है, वैसे ही नीचे रखना दड़ाप करके बढ़ चोड़ दरा, ओए, सरकस का जोकर समझाए, यह सब लोगों को ड़राने के लिए होता है, उन्हें जान से बाणने के लिए नहीं, मेरे पापा हाण पेशिंट है, और मैं दिल का मरीज, प्लीज नीचे उतार दो, प्लीज नीचे उतार दो, प्लीज धन्यवाद, ऐसे एफेक्स तो मेरे पास भी नहीं है, मैं फुर्सत पे सीखने आऊँगा तुम तो मेरे भी गुरू निकले, सल्यूट है, अब दर्वाजा खोल दो, मैं घर चाला जाओ, यह तो कुत्ता दिखा ही दे रहा है, भाई, इस रेबीस का इंजेक्शन तो दिया है ना, यह तो कुत्ता नहीं, तंदूरी कुत्ता है, और कितने special effects बागी है, किसकर आपको बता, तॉमी है या जोनी, या पिर स्वीटी या पिकी, मुझे अपना टिनर सा बज रहा है, बजा इससे, बजाओ, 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 बजाओ इससे, बजाओ बजाओ, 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 बजा पांसो करोर लूटने के बाद ससुरा आशिरवात दे रहा है एच चलो ठाइजा याद ठाइजा पीट बता दो गया मेरे हाथ कंट्रोल में नहीं है किसी ने लॉक्स कर दिया है तुम्हें नहीं गुमा रहा है कोई भूर मुझे गुमा रहा है कांच कोई दो गुमा रहा है तुम्हें कुछ कुछी क्या मुझे कुछी क्या तुम्हें से फिरón रहा है कहा ना हाथ कंट्रोल में यह Gloria आ रहा है ओक कुछी क करोको पार सब्दों से पारा ने देने आरे कोई कुछी आपकरो आप तो यकीन आगे है ना स्पाइडर मैन की आत्मा घुझ गई है मुझ में अब उसका बाप नीचे उतारेगा मुझे तुम आ खड़े खड़े उसका मूँ का ताक रहे हो उसका नीचे लाओ जल्दी उतारोगा तो तुम्हारा ही फाइदा है उतारो उतारो यहां से उतरते ही बैग्स लेने चलेंगे अब बॉडी चिपकर लेके तरह चिपके है उतारोगा यह हवा में किसे डुण रहे हो चल्दी यहां से कटी माढ लेके आजो आजो तु हाथ पकड़ में इसको मारता हो तु हुआ सूपर में बन गया का सूपर में बन गया का उपर कैसे गया अरा मुझे भी नहीं पता तो नीचे आ आ रहा हूं या ज़ा काश्मोरा स्वामी हम का मापी दे दो स्वामी हम तो का पैचात नहीं पड़े हैं तो कसी हो गई स्वामी दोगा जमीन के नीचे छेखो बढ़िया बारा हाथ रुको रुको मैं कुछ करता हूं है रो मात तुम्हारी तक्दीर अच्छी है देखो मुझे क्या मिल गया जल्दी से पकड़नों से सब लोग से अच्छी तरह पकड़नों और मिनिस्टर को बताना कि मैंने बचा है स्वामी हमारे माजगा स्वामी स्वामी हमें बाहर भी का लो स्वामी इकलियां से और कासू बेटा कासू बापो कहा है आप और कार में बेठा हूँ अरे पर कार कहा पाक है यह पेड़ के ऊपर पार्ख है अब इतनी देर से हवा में तेर रहा था एक बार भी नजर नहीं पड़ी बाप रहे रभ बापो वहां कैसे पहुच गए और पैसे का बैक तो आपके पास है ना अर्या कदेडा हम सब की जिंदगी लोटक रही है और तुझे बेक्स की पढ़ी है बेसरब पहले हमें उतारने का तरीका सोच पापो पैसे का बैक फैक दो उसे तो सेफ कर लेता हूं दोक्यबाजी में तुम मेरा भी बाप है उतारने के बादी मेक्स की सकल दिखाओंगा कंज्यूस कई है और यह सत्यानाश बेटा काशू यह सब कुछ ने मिनिस्टर का किया धरा है उसके स्वामी का टोटका होगा यह काम उनका नहीं हो सकता उस जल्पती ने बताया था यहां आत्माओं का वास है कैसी बात ही कर रहा है मेरे आने का तो लॉजिक बनता है पर आप लोग यहां कैसे पहुच गए हरे हमारा यहां आने का पिला नहीं था नकली आत्माओं को भगाने कर खुद बज गये चल भाग चल रिक्स मत ले चल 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 जल जल दी चल निकल आते हैं अब मम्मी इस तरफ जल्दी जल्दी रूखना मत पीछे मत जाना जल्दी जल्दी खरो आजा इस तरफ अब आजाए अशे Rights अखे जिनकृक हो झाल होposition अब बंचा आया और गजय खन तरफ जन वागते रहो वहांदे पादध कर ना स identities लोटा है ताम्बे का सही का भाया क्या यही वह भूत कुनी भाया यह तो फिर भूत टोन में क्यों बात कर रहा है मारे उल्टे पेर चेक कर रहे हो मतलब हाँ मारी खब्सूर्ती ऐसी है भाया मारी फोटो घर पे लगा लगा लो तो नचर नहीं लगती ऑच्छी बात है पर तुझा ही नजर लग गई हमारी तरह तुभी बंस गया है यहां किर हो क्या रहा है यह 700-800 साल पुरानों महल है किसी रत्रना देवी नाम की राजकुमारी के लिए बनवायो गियो एक दिन हाग लगने से घणो बड़ो हिस्सो जल गियो जल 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 चाकर पालतो जनवर और राज परिवार के लोग जिंदा जल गए सुना है कि पिछले 700 सालों से उनकी आत्माय यहीं बटक रही है विरान मैल को अंग्रेज्जों ने अपने कबजे में ले लिया अपने ऑफिरसर्स के लिए उन्हों ने इसे एक बड़ी लाइब्री में तब से हर देन मौते होने लगी इसे लौक लगा दिया गया और सब इसे एक भयानक भूतिया मेहड के नाम से जानने लगे कि यह भायों इतने दूर क्यों खड़े हो मारे पास आओ नहीं और पधरो मारे पास पहर कई बरसों बाद कुछ पॉलिटिशिंस की मतद से चलपति राओ ने इस मेहड को और बोड़े दाम में खरीद लिया ग्रश हंती के लिए उसने कुछ पंडितों को भुला कर यहां पर यग्या करवाया उसके बाद भाय उस पंडित क्या हुआ उसका पिर उसका जो जरूरी है क्या पंडित को मुँ लट्टू की तरह घूम गयो और राव चिलायो लेकिन बात वहीं खत्म नहीं हुए भाया पेड़ की शाकों ने अजगर की तरह उसकी लुगाई को लपेड लिया पिर चने भी की तरह घुमा घुमा कर उसको बहाँ पेड़ दिया वो नज मारे को दियो गयो है मैं एक प्रोपर्टी डीलर हूँ इतने दूर क्यों खड़े हो मारे पास आओ उसके बाद क्या तुम जलपती राव से मिलने गए और कठे जाओंगा यह इतनी देर बाद धंदा बताया उसके बाद डील फाइल करने से पहले उसने एक रात रुखने को दसलाक अडवांज भी दियो भाया मारे मन में भी ऐसोई लड्डू फुटियो तब से यही फसा हूँ भाया जब मैं आयो तब तीन दरवज्जे खुले थे राजा की तरा एंट्री मारी जब रिटर्न होने लगा तो दरवज्जे अपने आप बंद हो गए मारी हालत तेख आप इसे बीवी के पास जाना है बस थ्यान रखियो हो सारे भूतों की उमर साथ सो सालों से बेज ज्यादा है तगड़ा मुकाबला करियो यो सारे भूतों से के मतलब बतारो कितने भूत है यह कम से कम तेरा यह कोई गेम चल रहा है क्या पब्लिक उसे संत मानती है एसी कहता है और तु उसे भूत बता रहा है मेरे 500 करोड तो गुज गए एक भूत से कैसे पैसे लूँगा क्या हुआ क्या है यह लोग भूत को देखके डरे हुए हैं हमारे पार्टी के सीक्रेट पेपर उसके पास हैं दो दिन में कमिटर भी टेंसन काहे को लेता है पनारस के खाटों पर पैटके सारे स्लोग्यात किया हूं सब चकाचक हो जाएगा अब उन बैक्स के साथ ही मुलाकात होगी अरे तुम आगे जाओ मैं पीछ आँ अब यह लाइन दो और नाल आओ नहीं है कोई नहीं है कोई नहीं है कोई नहीं है यह कोई नहीं है कि अधिया पाश मताना सारे पूत मारे पे चड़ी गयो रहे पूत नहीं चड़े हैं वह लोग चड़े हैं डर के मारे हील नहीं पा रहे हैं बेटा हाँ सबके सब रपोगो आप मुझे कि अपनी आवाज से डर जाएंगे अरे आप तो अपनी आवाज से डर गहाँ जल्दी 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 जल्ड़ रोस्टी करो प्रिया लाइट बंकर आखको पुझा उप्मार पानी डाल फाइर ब्रिगेट को बुला अंधेरा कायम रख जब तो कंधेरा है हम भी जिन्दा है हो मेरे बेग्स मेरा पैसा अरे ये जल मुषण में हवा का ले जारे मेरें अँचिक को और कोरे दो हुआ मैं काइ और को ये का हाँ ये का और क्या मैं खाया इसका इंट्रो तो दे यही तो आए भाया भूतों का सरदार सर तो गायब है फिर कैसा सरदार डरा डरा के माने का लिया बिना इंविटेशन हमें क्यों बलवाया किनी खास कारणों से हम इस प्रिथ्वी लोग को छोड़कर जाने में असक्षम है हमें इस बंधन से छुटकारा दिलाना तुफारा काम है इसने जो कहा वो बेजे में गयो भायो ने अधूरी इच्छा पूरी नहीं की तो महल में ही आत्माइं भटकती रही इनकी आत्माव को टेक आफ कराने के लिए इसने थारे कोई चुणा है अच्छा थारी तो भूत ने लॉट्री निकाल दी भाया भूत जी इस काम के लिए आपने पूझे ही क्यों चुणा हाँ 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 हमारी सक्सेस का में राज यह है कि मेरी फैमिली के सभी इस अदस्यों का जन्म रोहनी नक्षक्त्र में हुआ है ग्लैडियर भी इसी नक्षक्त्र का था सॉरी ट्रांस्फॉर्मर्स की फैमिली में यही कॉंबिनेशन था यतिहास गवा रहा है कि यह सब बड़े तांत्रिकों की खूबी रही है और मैं गर्व से कह सकता हूँ कि इस युग में हमारी ही ऐसी अकेली फैमिली है मैं आपको बता दू हजार आत्माओं का मैं ऑनलाइन कॉन्फरेंस रखूँगा उनके साथ एग्रीमेंट करके उन्हें स्वर्क का वीजा दिलवाऊंगा यह एक वर्ल्ड रिकॉर्ड होगा आपने पोस्टर्स और न्यूस पेपर्स में अड़िसमेंट्स देखे ही होंगे और एक हाथ पोस्टर्स में आपके भी लगा है मल जब यहां आयो तब सभी भूद करेकोर से इसी इश्तिहार को पड़ रहे थे मुझे अंदर आते देखियो तो सारे दर्वचे खिड क्या सब बंद कर दिये अब सब धारे पर है हम सब को बचा ले इस से छोटे साइज का नहीं चपा सकता था यह आत्मा यह पड़ना लिखना भी जानती है मोटा भाई यह भूत मोटा भाई सच तो यह है कि हमें तंत्र विद्या का टी भी नहीं आता हम सब साधारन मनुस्या हैं आपके किसे काम के नहीं मेरी मा यही है चाहो तो उसी से पूछ लो उसके सर के कसम अगर जुट बोलो तो फिर से अपना सर काट ले ना इस पापी पेट के लिए तंत्र के नापे थोड़ी हाग की सफाई कर लेते हमें एक्षमा कर दे खूशट बुढ़ें लोगों को उनके मरे हुए रिष्थेदारों के आत्मा से बात करवाने के नाम पर त कि अबेड आइडिया कासू सोच बोलना भारी पड़ेगा हूं इन से कस्टमर की तरह डील करना अच्छा तो इन्हें मोक्ष चाहिए ना तो करते हैं कुछ बचाले भाया भेज देंगे आपको पांच मिन गाम है कोई ने कोई रास्ता निकल आएगा मैं करता हूं कुछ भफू यह काम आप करोगई यह मैं करो यह है चोटा सा काम है तू भी कर लो ठीक है मैं रास्ता निकलता हूं भाई एक आइडिया आया है पर मना मैं घर जाता हूँ, चिल्ड तुलसी पानी में नहा के, खुद को शुद्ध करके, खाली पेट से, काली देवी के नाम की मैं माला जपूँगा, और चिला चिला के मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा, कि आपको दूसरी दुनिया का परेमिट मिल जाए, आपको नहीं मिला कि तुम सच बोल रहे हो, अगर मैं वापस नहीं आये, तुम मम्मी को गिरवी रख लेना, मुझ पर भरोसा कीजिए, भरोसा नाम की शक्त से ही भरोसा उच चुका है मेरा, जो करना है तीन दिनों के बाद आने वाली नवकाली पूर्णिमा की रात को इसी चारतिवारी में प्रैकर करना होगा, मेरा वादा है कि स्क्रिया के बीच किसी तरह का विक्न नहीं आने दूगा, और जब स्वर्क के दोहर खुल जाएंगे, तो इस महल के दर्वाजी भी खुल जाएंगे, सी यू सूम, तुम्हें यहां लाने का कारण मैं समझा चुका हूँ, ऐसी कोई व वाद करना पड़े, वेट आम कमेंग, अच्छा, तो इह है भूतों का सरदार, अब उन बैक्स के साथ ही मुलाकात होगी, पड़ बोला कहीं का, अच्छा धुम्हें पुम्हें वाद का लुम्हें बिना कारण इस संसार में कुछ नहीं होता काश मोरा, उस कारण की खोच करो तुम यहां क्या कर रही हो, और तुम अंदर कैसे आई, मैं कैसे आई हूं वो इंपोर्टन नहीं है, तुम यहां कैसे पहुची वो बात शॉकिंग है, जलपती राओ याद है जिसने यहां का अड्रेस दिया था, जानते भी हो वो कौन है, नवस्कार देरी, मैं गुंटूर जलपती राओ, जानती हूं, आप वही है ना, जो काशमोरा स्वामी से हेल्प लेने आये थे, कौन मैं, अगर मैं काशमोरा को जानता, तो आप से मिलने यहां क्यों आता भला, मैंने तुम दोनों का वीडियो रिकॉर्ड किया था, वीडियो में सिर्फ तुम दोनों दिखा दे रहे थे, और जिस जगा वो खड़ा था, वहां कुछ अजीब सा था, वो एक आत्मा थी, एक असली आत्मा तुम से मिलने आई थी, अब तो भूत भी तुम से हेल्प मांगने आ रहे हैं, तु तो गया, क्या बात है सर, एक दूबा, यह बता, तरहाँ दूबा, दरवाजा बंद है, तु अंतर कैसे आई, मैं जब आई तब खुले थे, यह दरवाजे खुले हैं, है, चलो यह नहीं निकलते है, ममी, आपने दिखलो, घर जाके सुना, चलो, जलो जल्दी, भागो रहे, एक सेकंड रुको, तुम सब दूम दबा के भाग क्यो रहो, आते से पहले, मारे को तयाहसे एक जाने दो, जल्दी करो भाया, आत्मा जा गई, तो, चलो, आजो कि इन बैग में क्या है, पूजा का सामान है क्या हां, पूजा का सामान है, सर, वैसे पूजा में कौन सा सामान लगता है, यह सवाल पूछने partido पूरी, उमर पढ़िया है, जल्दी दिंगालान इस गयर क्यों ना रहा जाए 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 अब इतने दिन यहा रहना है तो कुछ राशन पानी तो चाहिए ना वही लेने जा रहे थे काश्मोरा मुझे तुमारी सरूरत है इसलिए मैंने तुम्हें माफ किया लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा रण भूमी पर जन्म लिया अस्त्र शस्त्र के बीच बड़ा-बड़ा रक्त से होली खेली और लाशों पर चल कर सफलता पाई एक और गलती की तो वो तुम्हारी आखरी गलती होगी सामज गया जी पांगले क्या यहां पर चुड़ेलो की कमी है जो तु चिला रही है मैं गुंटूर जलपती राव हूँ जलपती राव की फोटो है पींटिंग के नीचे देखो इसमें तो जन्म और मृत्यू की तारीख लिखी हूई और क्या अरे भूल गई तु तु नहीं तो बताया था कि वो एक आत्मा है उसकी टेत हो जुकी और क्या उसको मरे 75 साल हो गए है उसकी आत्मा तुम्हारे पास आई समझ में आता है लेकिन मेरे घर पर क्यों आई यह तो लोचा है बावा में बचाओ पपा बचाओ मरी क्यों रहे महारे को दक्का क्यों दे रहे हो देख उदर देख जलपती राव को मरे हो 75 साल हो चुके कोई कुछ भी लेखेगा तुम्हार लोगे थारा दोस्त था गया वो नदी बर साथ में कप्ड़े चुराते थे खाता पीता सेट अमार ने तीन बार खुद अपनी आखों से देख्या है कि बिना कारण संसार में कुछ नहीं होता काश्मोरा कारण की खोज करो पानी कि अगेला ही पिएगा प्यास बुझ गई तेरी बुझ गई भाया वेसे तुम कौण तु जक्का पूरा पानी पी गया हां पीलिया भाया क्यों धार को भी प्यास लगी थी क्या यह वो जल है जिसे सालों पहले हमारे राजा ने पीकर छोड़ दिया था आज तक हमने भी इसे पीने की हिम्मत नहीं की अरे पानी भी कोई हजारों बर्सों तक रखने की चीज़े फेक देते इदर उदर पौदे उख जाते पता नहीं है क्या थेरवे पानी में बैंगू के मच्छर पलते भूत राजों को बताना होगा स्वच्छ भूतिया भ्यान करो जहां प था था उन्हां पर बाते भी बाते पानी बाते पुच्छर पानी यूतिया तक दषख प्रभानी में उड़ा हुँ झाल टक पानी एफ उड़ा है कि ऑनी फिए जले अरे अरते वारों कि था उन्हां का भी दोड़ा है बख्ञाद आग! कर दो कर दो विक्रांत का का महांत सामराज इस वैभावशाली सामराज के शासक है महराज विजय नारायन मरुत्पती इनकी विशाल सेना में तेरा सेना पती है जिन में से एक सेना पती ऐसा भी है जो अकेले बारा प्रमुखों के बराबर है युद्ध की हर नीती का ग्याता शत्रों की हर चाल का तोड़ जानने वाला जो अकेला ही उनका सर्वनाश करने में सक्षम है वीरों का वी सेना पती राज नायन अजब युद्ध हुआ हो इसे हां एके हुआए भी राजए लिगह अ जगाए नहां लृजेख हाँ लूइफ लुट हुआ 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 का रहा हु हुआ का रहा हु हुआ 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 परहु हुआ ह झाइ नहाँ पो फो परहु हुआ पर्याँ ये आपज़े को जादा है ये था है कि उन्हाई कि पर ऑब मुद़े है एए! एप आप जैक ऑड़े लिगर कि आप आप जने कि आप लिगा है! सब्सक्राइब नगिए भी आप एए! आपकर आप लिए आप पंच। कर दो कर दो लग से लग भी दूविट, कर दो दो ! कर दो दो आई कर दो कि अक्यों चार कर दो कर दो कि अक्यों कर दो कि भूप ए! एए! एए वाँ! एए! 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 एए, वाँ! हेवाई शाबाश राजनाय, शाबाश तुम्हारी वीर्ता के समक्ष विरोधी एक शन भी खड़ा नहीं रह पाता जहां तक दृष्टी जाती है वो हमारा राज्य है कहो क्या चाहिए राजनायक जो पाना चाहता है उसे उसने अभी तक देखा तक नहीं एक कली के हाथ में तलवार आदमी में अगर ताकत होती है तो कमजोरियां भी होती है राजनायक की कमजोरी थी औरत सिर्फ उतना ही नहीं यहां तक की औरतों की भी कमजोरी है राजनायक विजय प्राप्त करने के बाद भी राजनायक व्याकुल था सेना बदीजी की जाय हो हारेवे राजा के बास 27 राणिया हैं और उसके अनावाथ इस प्रेमिक काई भी हैं एक एक करके भीजता हूं हुजूर सुनो हुजूर आगाश में सभी नक्षत्र एक साथ टिम्टिमाएं तो ही सुन्दर लगते हैं सब को एक साथ बेजाओ जी हुजूर रगो हुजूर क्या तुमने इन कमसिनों को भी किना ये ये महल की दासिया हैं हुजूर बाक में हर तरह के फूल खिलते हैं बेवकूफ इन्हें भी मेरे शेहनकश में भीजते हैं हुजूर वो एक मूर्थी है मूर्थी तो क्या हुआ एक औरत की मूर्थी है महाराज राजनायक की कमजोरी चानते हुए भी शांत रहें क्योंकि बिना राजनायक के वो युद्ध नहीं जीत सकते थे हुआ प्रृूह हुआ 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 जए बिना हुआ प्रूए ऐज झाल महाराज राजकुमारी का अपरण हो गया और राजनायक भी नगर में नहीं है कहीं राजनायक नहीं तो यह अपरण नहीं किया राजकुमारी को वापस लाने वाले को उपहार में आधा राज्य दिया जाएगा और राजकुमारी का विभाव से किया जाएगा हर जगे यह ऐलान कर दो जुँँँँ झारन्यदेर हुआ ! की की अवाच, लास नाइगा गॉका फ्हेहर वह है एहा जरे तो एट रेखूोरा जघराओंडा है जबन एहां प्राइब करने मंद़ है कर दो कर दे दून पहांना है कर दो कर दो कर दो कर दो कि कि अपको चाहिँ है। हुँँँबने गी फिर्य आप उन्यृ इंहें हुआँँ फिर्या यह जिर्या गी इन्यृर्या गुबर्या एा ईक को अ आए खग्दारhouse फड्वार्डरा करता है खग्दार्डर्ड अव्दार्रा लकार्डर्डरा इख उहु है एक रह! राह… हहहहह… हहह… यह! आख अख वप संउत आख हुआ आख! यह एए! आख यह एए! यह एए! यह एए! राजनायक तो तुम मुझे जानते हो युगों युगों में ऐसा शूरवीर पैदा होता है जो अकेले ही पूरी सेना को पराज़त कर सकता है आपके समराजे के नागरेक आपकी प्रशंसा करते ठकते नहीं आज उस पराक्रम को देख भी लिया अपनी चाटू कारता की नीदी मुझ पर मत चला मेरे रहते इस राज जिसे कोई राज कुमारी तो क्या एक चिडिया के बच्चे को भी ले जाने का प्रयास करने वाला जीवित नहीं रहता ये जानते हुए भी तुमने ये हरकत की अर्चू राजनायक सुनो अब ये मत कहना कि तुम्हारा अपहरण हुआ है यही कहने वाली थी नहीं अगर ऐसा होता तो ये तुम्हारे आगे बैठी होती और तुम इसे पकड़ती पर ये कन्या तो बड़े आनंद के साथ तुम से चिपक के बैठी है तुमने इसका नहीं इसने पर गहाव किया ये हमारे शत्रु राजी के राजकुमार है तुम्हारे पिता से तुम्हारी बहस हुई और इस अपरन की युजना ने जन्म ले लिया राजनायक ये मुझसे बहुत प्रेम करती है इनके बिना मैं जीवित नहीं रह सकता अच्छा कृपिया हमें जाने दे अगर केवल राजा की पुत्री को बचाने की बात होती तो मैं तुम्हें जाने देता किन्तु मेरे आने का कारण अपनी पत्नी को बचाना है मेरी प्रिया रत्तू राजनायक हम चलो ना रासलीला करते है ना राजनायक इस पर मेरा हख है राजनायक नहीं है ठीक है हम लड़ेंगे पहला बार तुम करोगे मेरे मरने पर तुम इसे ले जाना आजा नहीं अर्जुन इसे रोक कर तुम एक तरीके से मेरी ही प्रशन सा कर रही हो इतना प्रेम करती हो मुस्स चलो इसके लिए मैं तुम्हें थोड़ी उदारता दिखाता हूँ मैं बिना शस्त्र के लड़ूँगा और बिना ढाल के आजा मुझे मारने के पच्चात रतना तेरी हो जाएगी आजा ऐसा सुनेरा अफसर दबारा नहीं मिले है मेरे धर की सीमा बहुत अलप है आजा थेया microwave तो हो है जाएगी जाएग़ं है तुम्हा है आएग़ूग्डम्हास झाल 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 अपनी पुत्री के लाटने के उल्लास से अधिकाप को मुझे अपने दामाद के रूप में स्वीकारनी का खेद होता प्रतीत हो रहा है राज नायक के समक्ष शस्त्र का प्रयोग और शब्दों का चैन ध्यान पूरवक करना चाहिए बचना अनुसार राजकुमारी को बचाने के बतले आधा राज्य और बाकी आधा राज्य दहेद स्वरूप मुझे सौपा जाना चाहिए सेना पती क्या है वो नियम अनुसार राजकुमार ही राजा बन सकते हैं राजकुमार अब नहीं है अब क्या यहां और किसी को इत्यास बनना है यहां राज्य विशेक और विवाह की तयारियां प्रारंब करती जाएं और होने वाली नए वधों जाकर थोड़ा विश्राम कर सकती है हम हुआ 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कि पैर लड़ खड़ा रहे है राजनायब कि यह चल कपट मैंने तुम से ही सीखा है अपने परिवार का वध करने वाले से विवा करने का निर्णे मैंने ऐसे ही नहीं लिया मैं घायल शेरनी हुँ जो खात लगाए बैठी थी इसी अफसर के लिए सही समय पर वार करना ही सटीक युद्धनीती है तुम्हारे समक्ष सुंदरता का जाल बिछाया ताकि तुम अपनी चेतना खो सको मेरे सुंदर्य ने तुम्हारी कामुक्ता को जगा दिया मैंने जीवन घर अपने केशों को केवल गुलाब के जल से थोया और सुकंधित किया लेकिन आज मैंने विश से सुकंधित किया कामुक्ता में अंधे होकर कुछ नहीं देख पाए राजनायक जिर्फ इस जन्म में नहीं हर जन्म में तुम्हारी मृत्यू कारेड मैं बनूंगी हूँ तुम्हारी में अजफ उन्म मैं दुम्हारी में उन्मा एक रडर और दू को है एक है टृँ कुल वाँ ना देव लोग मिले, ना यम लोग, बिना शान्ती मिले, तुम्हारी आत्मा भटकती रहेगी, हमारी कुल देवी, मा देवी के नाम से, तुम्हें ये श्राब देती हूँ वो जीवन भर एक ग्रूर राक्षस बना रहा, रत्नमाहा देवी के अभी शाब से, वो दुनिया का सबसे भयानक हैवान बन चुका है एक सामराज खंटित होने लगा, रत्नमाहा देवी के महल में, राजनायक और बारा जिन्दा चला दिये गए, सेना पतियों की आत्माउने बैठक लगाना शुरू कर दिया, और लोगों ने वो राज्य छोड़ दिया विश्वास पात्र राजभक्त महल में पुनह प्रवेश पाने के लिए, पंडितों की मदद से पाठ पुजा करवाने लगे राजनायक से हुआ पाप, हजारों ब्राह्मनों की हत्या से भी बड़ा पाप है जब तक उसे इस श्राब से मुक्ती नहीं मिलेगी, इस महल में परलो की गतिविद्या नहीं रोकी जा सकती, लेकिन ये आसान नहीं है एक ऐसा परिवार जिसके सभी सदस्यों ने रोहिनी नक्षत्र में जन्म लिया हो, उनकी बली चड़ानी होगी उसी स्तिदी में राजनाय की आत्मा को इस श्राब से हमेशा के लिए मुक्ती मिल पाएगी मेरी फैमली के सभी सदस्यों का जन्म रोहिनी नक्षत्र में हुआ है ये रस्मा अगर होगी तो कवारी कन्या द्वारा होगी, जो अपने वंच की अकेली कन्या हो उसकी आत्मा तुम्हारे पास आई, समझ में आता है, लेकिन मेरे घर पर क्यों आई? यज्यपूर्ण हो जाने के बाद भी एक विचित्र समस्या है राजनायको श्राप से छुटकारा मिलेगा, किन्तु परन्तो उसकी आत्मा की दुष्ट प्रवर्ती पर विश्वास नहीं किया जा सकता कोई नहीं जानता कि वो अंत में क्या करेगा उसका कोई उपाए? राजधानी कहीं और बसाओ, वहीं से शासन चलाओ राजनायको और उसके बारा और सहयोगी नवकाली का पूर्णिमा की प्रतीक्षा करने लगे जो करना है तीन दिनों के बाद आने वाली नवकाली पूर्णिमा की रात को इसी जारतिवाई में रह कर करना होगा यह क्या है यामनी वो तुम्हारी कोई बड़ी बेहन है क्या मेरी बेहन नहीं तो बेहन नहीं मेरा मतलब है सगे नहीं तूर की कसन सिस्टर एकात तो होगी नहीं पूरे परिवार में मैं ही सिंगल पीज हूँ क्यों क्यों क्या अपने स्वंच में एक अकेली लडगी हूँ उस मेरी क्या गलति में नहीं मांग सकती मिले Knorr पूरी फैमिली को बली चढ़ाने वाली हो लगता है बिसी पर भूद सवार हो क्या है यह क्या बख रहा है वो दुनिया का सबसे बड़ा विलेन है दूसरे लोग में जाने के लिए नहीं बुला है वो हमें यमलोक पहुचाना चाता है अपने श्राप से मुक्ती पाने के लिए रोहिनी नक्षत में पैदा हुए परिवार के सभी लोगों की बली चढ़ानी होगी यामिनी खुद अपनी मर्जी से नहीं आई उसे यहां लाया गया है वो ही हमारी बली लेने वाली है यह कैसी बहकी बाते कर रहा है उस भूत ने हम से जूट बोला था सच भी बोलता तो हम क्या बिगाड लेते उसका अरे हाट पेसेंट से मजाख कर रहा है मजाख नहीं पापा वो हमें बजाने की कोशिश में लगा हुआ है यानि उसे हम सब जिन्दा चाहिए उदर कोई साधार नात्मा नहीं है धड़ लेट में जाता है तो मुंडी राइट में जाती अंदर गुशने वाले की बहुत धुलाई करती लेकिन काश्मोरा को एंट्री दे दिया लापड़ा बहुत बड़ा होने वाला है नवकालिका पूर्णिमा का स्वागत है रत्ना महादेवी नवकालिका पूर्णिमा की राथ हमारे ये दिन का उजाला लेकि आएगी जब रोनी नक्षत्र में जन्मे परिवार की बली चड़ाई जाएगी राजनाहक फिर से संदा हो जाएगा अरे का जारह रेडी ये जो पीछे महल दिखाई दे रहा है ये 700 साल पुराना है और यहां रहने वाले लोगों का मानना है कि इस महल के आसपास रात में आत्माई भटकती हैं आज इस महल को डाइनामाइट से गिराया जा रहा है उडाने से पहले एक बार फिर सोच लो किसी तांत्रिक वंत्रिक को बलाना है तो ने ने अब मैं नहीं रुकूंगा दुनिया भर के पंडित दुनिया भर के तांत्रिक ना जाने मैंने क्या-क्या ट्राइ किया है वो भूत बन गए लेकिन ये भूत नहीं भागे महल और आके मैं जबीन देश दूँगा तिरा दिमाग सा डग गया गया पाउन्सु करोड रुपे पाटी के सीक्रेट पेपर्स ये सब कुछ उसकी फैमिली के पास है अगर वो मर गया तो साहिब इतनी सारी पब्लिक है फ्रेस मेडिया भी मौजूद है आपकी रेप्यूटेशन दाओं पे लगी है वोस्प डाइनामाइट से कम नहीं है मेरे बात में भरो सकरो साहिब ये बॉम भी मुसका कुछ नहीं विगड सकता है सुभा सुभा ब्लास्ट शुरू होगा जाके सपोर्ट चैनल्स में डाइनमाइट और बढ़ा दो ये फ्रन्ट पिलर्स वाली लाइन में चेक करो अम्रीम्षीम्गलेम्मजाः अम्रीम्षीम्गलेम्मजाः अब खिलिप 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 गली मखल्बंक बन्मेब मजल्बंक बन्मेद़ीं गली मजल्बंक बन्मेद़ीं राजनयाच! तुम्हें श्राप दिया था कि जब ही तुम इस दुनिया में जनम लोगे तुम्हारा वद्ध मैं ही करूँगे याद है ना हर्जुन को तुमने सिर्फ इसलिये मारा क्योंकि वो मुझसे सच्चा प्यार करता था मेरे पिता इसलिए मरे कि उन्होंने तुम पर विश्वास किया मेरा भाई कहीं राजा ना बन जाए इसलिए तुम ने इसलिए बिबार दिया लिगर आप समय आ गया है तुझसे बदला लेने का कोई भी मुझे इस यकिको करने से नहीं रोक सकता चाहे वो तुम हो या फिर बगवान मैं रोकूंगा अरे यह यह राम लीला का मैदान नहीं है जब तक मैं इस गन्नाश नहीं कर देती इस शरीफ पर मेरा इवश रहेगा प्राइब रहे किर रहेख़ ton रतना अपना हर काम अपने बाएं हाथ से करती थी लेकिन तुमने तो तलवार ताइं हाथ में उठा रखी है इतनी सारी पबलिक में रतना कोई लेफ्टी हो रहा था यह परफॉर्मूंस तो एक दम राइट थी लेकिन हेंड का मामला थोड़ा रोंग हो गया तुम्हारे अभिने ने तो मुझे भी चक्मा दे दिया था लेकिन ही घलती ने तुम्हारी बोल खोल दी काशू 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 काश Fill काश बाशを मember tunya काशी मरी कर दूए avoir Persian काशीab काशी रighs YouTube ठाशी र plumbing काशी लिए 28 में लिए म Civic काशी री काशी दो हО mundial काशी काशी अख़े नहीं इस पर शॉर नहीं है अख़े तसमेश वाला हो नहीं नहीं है तसमेश वाला हो नहीं है मेर औा Ell नहाओं को तास मैं सद्दान औा तास्मै सद्दान औा तास्मै सद्दान औा बस्मैस स०्दान आहा आट तसमे इस्वदागा नमा, तसमे इस्वदागा नमा, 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 नमा रतना, मा, देवी काश्मुरा, जाओ यहां से जाना दो है कि कैसे जाए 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 आउ रदना इस प्रतीक्षा को एक नया अर्थ देती है मामी बाबा चलो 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 आपा चलो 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 अर्रै बज़ा चलोकर उस्ताल जाए इस पीज़ते सिंवेगे जाए शुझाय के यह? अशलो err आप लोगे ही रुखा को पुर्णिमा वही श्राप उतनी ही नफ्रत तुम भी यहीं मैं भी यहीं आ मुझ से युद कर पुर्णिमा के समाब्थ होने से पहले यह तलवार ते रवद गरेगी का कि भाषी है अ दो कि ए एक के सम झा झाल! एया tendencies destiny एयांदवा एय एया ए एया एया एय थए नए और से स्थर यह एगार हझार हुँ हुठ हुआ ह हुए हुए झाल याँ! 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 प्रुटा! है मेहल के गुप्द कक्ष में राजनायक की अस्तियां छुपा के रखी हैं उन्हें ढूड़ने पर ही समस्या का हल मिलना संभव है ईथैं चल राजर मिलना राज़नु अइब राजर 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 कि में रहाँ ठसे खार प्रफ़ कि अ करिए टार कि ए अ खुष्ग दो जार से भाँ थिंग यह लुड़ भाँ तक झा तक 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 जब दूदा थे तक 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 कि एो अ हाँ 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 कि अ हुआ हुआ पुआ हुआ हुआ आज कर दो झाण है हुँ हाँ हुँ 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 न दawk आहुँ हYा 손 कर वो हुआ हाााा रयााा! LEGEND LANE लोको कोई डाय्नमेट नहीं फोड़ेगा पापा क्या हुआ रत्ना महादेवी ने हम सब को राक्षत से बचा लिया क्या कहा अब हमने रत्ना महादेवी को राक्षत से बचा लिया बेटा यम यम उठो यामिनी बेटा यामिनी उठो बेटा आंखे खोलो आज हमें काश्मुरा भगवान ने बचा लिया क्शेमुरा महाराज ने अपना काम किया सारी आत्मा को पर लो पोँचआ दिया सारी आत्मार को हरे मैं कुछ नहीं रिकॉर्ड किया उन्हें फिर से बुला कर रीप्ले कर लें ह Zombie 노래 कर पार करो जै काश्मूरा एनमाहा इश्वर के अवतार हाँ बेटी उन्होंने ब्रह्मान की सारी दैविक सिद्धियां आसानी से प्राप्त कर ली दर्यक भगवान का स्टेटस मिल गया रहा स्री काश्मूरा भगवान के दर्शन कर लो एक सकें रुक जाए एक मिनट चुप हो जाए मैंने कैमरा और रखा था जै काश्मूरा अभी सच का पता चलेगा था गवान काश्मूरा ड़ा आसानी से अ कच बाग याद्धिया क्ो तो इसी पोज में पोस्टर चपवाएंगे, हुँँ तुम्हें क्या लगता बैग इसके पास होगा? होना हो जरूर वो बैग्ज इसने महल में कई छुपा रखे होगे अभी बैग छोड़ो ना सार, ये भी तो हो सकता है आत्मा उन्हें अपने साथ लेकर उड़ गई हो और अगर इनके पास है तो दक्षेणा समझ के भूल जाओ जैसा सब ने देखा किस तरह श्री काश्मोरा महराज ने अकेले ही महल को उन सभी आत्माउस से छुटकारा दिलवा दिया और ये हमारा भाग्य है कि हमारी मदद करने के लिए काश्मोरा जैसे संद मौजूद है इसमें मौमाया थी वो अमने फैक दी और अंदर भगवान काश्मोरा का प्कोतु रग दिया और पैसे और जब सख्लासा भगवान मिल गए तो उन तूछ काख्यों का क्या महतुला बोलो मावा न वहान कास्मोरा भगवान की जैं कौस मोरा भगवान की जैंकि है है यह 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 चैस केश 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 झाल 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 झाल